Hello crushers, welcome to Crash Up. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया chapter Newton's law of gravitation. हम उसमें पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स किस तरीके से लगता है, acceleration due to gravity क्या होता है और हमारे पास gravitational field and gravitational potential क्या होता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी सॉल्व करने वाले हैं, सारे के सारे कॉन्सेप्ट भी देखेंगे। इस वीडियो में सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और प्रैक्टिस भी करने के लिए आपको कहीं और नहीं जाना पड़ेगा। इन शॉर्ट हम बोल सकते हैं इस वीडियो के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम Vikrant Kirar है और अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Newton's law of gravitation. तो ग्रेविटेशन में हमारे पास दो अगर मास हैं, उनके बीच में अगर डिस्टेंस है आर, तो इन दोनों के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है। इसके ऊपर फोर्स लग जाएगा इस तरीके से, ऐसे कैपिटल एफ मान लो उसको बोलता हूँ, इसके ऊपर लगेगा फोर्स इस तरीके से, उसको भी कैपिटल एफ बोलेंगे। दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है, डायरेक्शन ऑपोजिट होता है। ये एक्शन रिएक्शन हमारे पेयर है, ठीक। और ये जो फोर्स की वैल्यू आती है वो आती है हमारे पास G M one M two upon R square, ठीक। ऑलराइट, यहाँ पर जो जी की वैल्यू है वो होती है six point six seven into ten raise to power minus eleven. बहुत ही छोटी सी ये वैल्यू आ जाती है। अच्छा, इसी को आप लिख सकते हो ट्वेंटी बाई थ्री भी लिख सकते हो into ten raise to power minus eleven. Alright, अगर हमसे कोई पूछे कि इसकी यूनिट क्या आने वाली है तो देखो फोर्स होता है हमारे पास न्यूटन में, ये आर स्क्वायर यानी कि मीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये न्यूटन मीटर स्क्वायर हो जाएगा और नीचे आ जाएगा ये किलोग्राम का स्क्वायर। तो यहाँ पे हम जी की जो यूनिट लिख सकते हैं उसको हम लिखेंगे न्यूटन, ऐसे लिखेंगे न्यूटन मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम स्क्वायर। ये भी आपको पता होना चाहिए किस तरीके से निकालते हैं। ऑलराइट, अब यहाँ पर एक तो चीज़ समझो कि ये जो लॉ है ये आया कहाँ से, इसका कोई डेरिवेशन नहीं है। It is an observation based law, तो इसीलिए न्यूटन ने बहुत ऑब्जर्वेशन करी, बहुत एक्सपेरिमेंट वगैरह भी किया, उनको पता चला फिर ये। ऑलराइट, और ये जो फॉर्मूला है ये पॉइंट मासेस के लिए है, हमारी extended bodies के लिए। फिर हम इसी को इंटीग्रेट करके अलग अलग फॉर्मूले बनाते हैं। तो this formula is for point masses. ये एक सेंट्रल फोर्स है, हमेशा सेंटर की तरफ लगता है, है ना। ये कंजर्वेटिव फोर्स है और ये इंडिपेंडेंट ऑफ द मीडियम होता है। अब यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसको आप देखोगे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी हम पढ़ने वाले हैं, तो उससे काफ़ी मिलता जुलता सा ये फोर्स हमें देखने को मिलता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स होता है उसमें मीडियम क्या है उसके हिसाब से फोर्स का मैग्नीट्यूड कम भी हो जाता है, लेकिन यहाँ पर मीडियम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस पर बेस्ड सवाल भी पूछे जा चुके हैं। हमारा सारा काम इसी फॉर्मूले से हो जाता है, लेकिन ये देखो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी होती है तो इसका भी एक वेक्टर फॉर्म भी होता है, उसको भी देख लेते हैं भाई। तो उसमें क्या होगा, अगर मेरे पास फोर्स वेक्टर की बात की जाए तो ऐसे होता है। देखो अगर मैं यहाँ से पूछूं कि इसके ऊपर कितना फोर्स लगा है, तो यहाँ से मैं कितने डिस्टेंस पे जा करके एक आर वेक्टर मेरे पास इस तरीके से होगा।
ऑलराइट, तो फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लगता है। बेसिकली मुझे इसी चीज़ को मल्टीप्लाई कर देना है सिर्फ डायरेक्शन से। इसी को हम लिख देते हैं जी एम एम, है ना, इसको मैं कैपिटल एम और स्मॉल एम में लिख देता हूँ, G capital M small M divided by R square times R का कैप, यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से आ जाएगा और इसमें लगा दो एक इस तरीके से माइनस। अब ये वाला जो फॉर्मूला ये किस चीज़ के लिए लग रहा है, देखो हमारे पास यहाँ पर है कोई कैपिटल एम, मैं इस पर बोलता हूँ, यहाँ पर मेरे पास कोई दूसरा मास रखा हुआ है स्मॉल एम। हमने देखा कि यहाँ से यहाँ तक, इसको मैं बोलता हूँ भाई ये है मेरे पास वेक्टर आर। अब की बार जो फोर्स लगेगा मेरे पास वो ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा इस तरीके से ना, ये हो जाएगा मेरे पास फोर्स वेक्टर। तो आर इस तरफ है, आर कैप इस डायरेक्शन को हम बोल सकते हैं, तो माइनस का आर कैप कौन सा, ये वाला डायरेक्शन हो गया। तो ये माइनस आर कैप से हमें सिर्फ डायरेक्शन मिल जाता है। फोर्स का मैग्नीट्यूड एग्जैक्टली इस फॉर्मूले से हमने लिख दिया है, जी एम वन की जगह कैपिटल एम, एम टू की जगह स्मॉल एम, और ये डिस्टेंस को हमने इस तरीके से लिख दिया। बस ये लिखने का तरीका है, आई डोंट थिंक इसकी हमें ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, पर हमें पता होना चाहिए। अब देखो ये आर कैप कैसे निकालते हैं, तो यहाँ पे मैं देखता हूँ कि जो आर कैप वेक्टर होता है उसको अगर मुझे निकालना है तो उसको मैं लिखता हूँ भाई वेक्टर आर को उसी के मैग्नीट्यूड से इस तरीके से डिवाइड कर दो। ऑलराइट, तो यहाँ पर यही फॉर्मूला हमारे लिए फिर से बन जाता है भाई, हमारा जो vector form will be equal to minus G M M divided by यहाँ पर वेक्टर आर आ जाएगा, और अब मेरे पास नीचे आ जाएगा वेक्टर आर का जो मैग्नीट्यूड है उसका क्यूब, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास स्क्वायर था। फिर यहाँ से एक और मैग्नीट्यूड आ जाता है तो इसकी पावर थ्री हो जाती है। अब ये आर कैप की जगह वेक्टर आर बन जाता है। तो आप इसको भी याद रख सकते हो, इससे भी आपका काम चल जाएगा, है ना। बस हमें नेगेटिव डायरेक्शन ऐड कर देना होता है, that's it. Two objects of equal masses placed at certain distance from each other attract each other with a force F. If one third of one of the mass is transferred to other object, then the new force of attraction will become. तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है। यहाँ से क्या बोला जा रहा है भाई, जब हमारे पास मास और मास होता है तो हम क्या बोल सकते हैं कि इन दोनों के बीच में कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पर लगा होगा, और हमारे पास उस फोर्स की वैल्यू कितनी आ जाती है, G M M divided by R square. फिर हमने क्या किया, फिर हमने यहाँ से थोड़ा सा मास लिया, कितना मास इसके पास ट्रांसफ़र कर दिया है वो है एम बाई थ्री। तो अब इनके नए मास लिखो और फिर बताओ अब इनके बीच में कितना फोर्स लग रहा होगा, फोर्स बड़ा है या कम हुआ है, फील करो उसको, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है सी। देखो हमारे पास जो नया मास बचेगा यहाँ पर सिर्फ बच जाएगा टू एम बाई थ्री, और यहाँ पे हमारे पास मास हो जाता है four M divided by three. तो अब हमारे पास जो नया फोर्स लगेगा उसको मैं क्या लिख दूँ, उसको मैं लिख देता हूँ भाई एफ डैश, उसकी वैल्यू हो जाती है G multiplied by first mass है मेरे पास two M divided by three, second mass की वैल्यू मेरे पास four M divided by three और वन बाई आर स्क्वायर तो हमारे पास था ही सही। इसकी जो वैल्यू हो जाती है, देखो यहाँ पर मैं G M M divided by R square ऐसे लिख देता हूँ, मल्टीप्लाइड बाई एट अपॉन नाइन हो जाता है, और इसी को मैं लिख सकता हूँ भाई G M M upon R square, इसको तो हमने एफ लिखा हुआ था, ये हो जाता है मेरे पास eight upon nine times F, and that is our correct answer. Two astronauts are floating in gravitation free space after having lost contact with their spaceship. The two will, अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, ग्रेविटेशन फ्री स्पेस लिखा है, इसका मतलब क्या है? देखो टेक्निकली मैं चला जाऊँ ग्रेविटेशन फ्री स्पेस मतलब वहाँ पे लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एग्जिस्ट ही नहीं करता, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एग्जिस्ट नहीं करता, और हमारे पास मान लो दो एस्ट्रोनॉट हैं तो इनके बीच में कौन सा फोर्स लगेगा, इनके ऊपर कोई ग्रेविटेशनल फोर्स लग ही नहीं सकता। आंसर इसका होना चाहिए भाई कि they will keep floating at same distance between them, है ना, तो D can be the answer. या फिर फ्लोटिंग है तो वो बेसिकली इनिशियली उसकी वेलोसिटी ज़ीरो थी, रेस्ट पे थे वो वहीं पे क्लीव फ्लोटिंग रहेंगे, तो इसका ऑप्शन डी मुझे मार्क कर देना चाहिए। लेकिन अब हमें ये भी देखना चाहिए कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं जिस एग्जाम की हम तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे। तो ग्रेविटेशन फ्री स्पेस का मतलब की जगह एक्चुअली जो बोलना चाहते हैं ये, मुझे लग रहा है कि वो ग्रेविटी फ्री बोलना चाह रहे हैं। ग्रेविटी फ्री, ग्रेविटी फ्री मतलब अर्थ की ग्रेविटी नहीं लग रही है, अर्थ की ग्रेविटी नहीं लग रही है मतलब मान लो यहाँ पे हमारे पास अर्थ होती है इस तरीके से, तो इस केस में हमारे पास क्या होता है, ये नीचे की तरफ आता, ये भी नीचे की तरफ आता, हो सकता है ये दोनों के बीच का डिस्टेंस वही मेंटेन रहता और वो नीचे की तरफ आया, ऐसी कोई भी चीज़ हो सकती थी, लेकिन अर्थ यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं करती। अगर ग्रेविटी फ्री बोल दिया तो उस केस में क्या होगा, इन दोनों का आपस में कुछ अट्रैक्शन का फोर्स लगेगा, इस पे इधर लगेगा, इस पे इधर लगेगा। अगर ऐसा बोला है तो इस केस में क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे के पास आ जाएंगे, पास आ जाएंगे तो हम क्या लिखेंगे, मूव टुवर्ड्स ईच अदर। तो अगर ऐसा है ग्रेविटी फ्री स्पेस है तो हमारे पास इस बार जो आंसर हो जाता है, मैं मार्क कर दूंगा भाई ऐसे में A will be the correct answer. और ग्रेविटेशन फ्री है, ग्रेविटेशन फ्री, तो ऐसे केस में तो यार मुझे एक्चुअली डी मार्क करना चाहिए। अब आप बताओ, आप होते तो एग्जामिनेशन हॉल में क्या मार्क करते? मैं इस पर्टिकुलर एग्जाम में ए मार्क करके आता। <laughs> ऐसे क्वेश्चन, कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस नहीं पूछने चाहिए एग्जाम में। हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Two spherical bodies of mass m and 5m and radii r and 2r released in free space with initial separation between centers equal to 12r. If they attract each other due to gravitational force only, then the distance covered by the smaller body before collision is. सब इसमें ग्रेविटेशन और सेंटर ऑफ मास को कंबाइन कर दिया गया है। अच्छा डायग्राम बनाओ और फिर आपको इसका जवाब मिल जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है बी। सॉल्व करते हैं कैसे, तो देखो हमारे पास कैसे दो बॉडीज़ हैं, एक का मास है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ये है m, दूसरी वाली मेरे पास थोड़ी बड़ी है, उसका रेडियस डबल दिया हुआ है, तो इसको रेडियस है r, इस तरीके से इसका जो रेडियस है वो वैल्यू है मेरे पास टू आर। दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना दिया हुआ है, देयर सेंटर्स के बीच में ट्वेल्व आर का डिस्टेंस दिया हुआ है। अब एक बात बताओ, इन दोनों के centre to centre distance twelve R है, ट्वेल्व आर में से ये टू आर यहाँ कटेगा और ये वन आर यहाँ कटेगा, तो इन दोनों के बीच में इफेक्टिवली जो डिस्टेंस बचा है, ये डिस्टेंस तो मेरे पास सिर्फ नाइन आर ही रह जाता है। और यहीं पे इस क्वेश्चन की ट्रिक थी। ऑलराइट, तब देखो इन दोनों के ऊपर जाहिर सी बात है कुछ ग्रेविटेशन का फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा तो दोनों एक दूसरे के पास आएंगे। यहाँ पर सवाल आता है आपका सेंटर ऑफ मास का। अगर आप इसको सिस्टम की तरह देखो तो इन दोनों ने आपस में एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाया, इसने फोर्स लगाया ऐसे, इसने फोर्स लगाया ऐसे, ये दोनों इंटरनल फोर्सेस बन गए इन दोनों के सिस्टम के, तो यानी कि इनका सेंटर ऑफ मास मूव नहीं होने वाला। ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास पहले भी रेस्ट पे था, centre of mass will not move, तो centre of mass will not move. Alright, तो ऐसे में किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं? देखो पहली बात तो इसका जहाँ भी सेंटर ऑफ मास है वो वहीं रहने वाला है, सेंटर ऑफ मास मूव नहीं होगा। ठीक है, मान लो यहाँ से ये वाला स्फीयर इस तरीके से x डिस्टेंस रखता है, ठीक है भाई, यहाँ से ये शिफ्ट होता है x, अगर ये x शिफ्ट हुआ है तो यहाँ से जो दूसरा वाला है वो कितना शिफ्ट हो जाएगा, नाइन आर टोटल डिस्टेंस था, इसको आना पड़ेगा nine R minus X. Alright, अब इन दोनों के मासेस भी हमें दिए हुए हैं भाई, इसका मास दिया हुआ मुझे m, इसका मास दिया हुआ मुझे फाइव टाइम्स एम। ऐसे में हम क्या लिख सकते हैं, हमारे पास जो सेंटर ऑफ मास वाली इक्वेशन होती है, सेंटर ऑफ मास से अगर मैं बैठ के देखूं तो मेरे पास आ जाता है भाई M one R one is equal to M two R two, M one R one is equal to M two R two. इसी को थोड़ा डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, M one into delta R one is equal to M two into delta R two. Okay, अब यहाँ पर एम वन इसके लिए देखो मास की वैल्यू कितनी है, कैपिटल एम, डेल्टा आर इसने कितना डिस्टेंस मूव किया है वो है एक्स, है ना, will be equal to M two की वैल्यू कितनी है फाइव टाइम्स एम, ठीक है, फाइव टाइम्स एम, और उसने कितना मूव किया है नाइन आर माइनस एक्स। यहाँ पर हमारे एम से एम इस तरीके से कट जाता है, मेरे पास वैल्यू आ जाती है x is equal to nine five are forty five R minus five x. यहाँ से मेरे पास वैल्यू आ जाती है x is equal to forty five R divided by six, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ fifteen R divided by two which is also equal to seven point five R. तो B becomes our correct answer. बहुत ही अच्छा सवाल था, तो सेंटर ऑफ मास को भी यहाँ पे क्लब कर दिया गया है। Two spheres of masses m and capital M are situated in air and the gravitational force between them is capital F के बराबर। The space around the masses is now filled with a liquid of specific gravity 3. The gravitational force will now become. तो अब देखो इसको कंपेयर कर दिया, हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या होता है, हमारे पास कोई मटेरियल से फिल कर देते हैं, वहाँ पर हमारे पास क्या होता है, वहाँ पर हमारे पास इफेक्टिवली जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है वो कुछ कम हो जाता है ना, डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट हम उसको वहाँ पर डिवाइड कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, है ना। यहाँ पर हमारे पास जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो मीडियम से इंडिपेंडेंट होता है, उसकी वैल्यू हमेशा एफ के ही बराबर रहेगी and C will be the correct answer. तो ऐसे सवाल भी पूछे गए हैं। Principle of superposition, gravitational force भी हमारे पास देखो अलग अलग मासेस के कारण अलग अलग लग सकते हैं। जैसे हमारे पास मान लो एक ये मास रखा हुआ है और यहाँ पे दो तीन और अलग अलग मासेस हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर जो फोर्स लग सकता है वो इस तरफ लग सकता है, मान लो वो आ जाता है एफ वन, है ना, ये होगा मान लो मेरे पास, मैं इसको बोल देता हूँ एम वन है, ये मेरे पास एम टू है, ये एम थ्री है। तो इसके ऊपर एफ वन लगा रहा है एम वन, दूसरा वाला लगा देगा लेट से इस वाले ने लगा दिया हमारे पास एफ टू, और तीसरे वाले ने हमारे पास लगा दिया इस तरफ लेट से उसको बोल देता हूँ एफ थ्री। तब फोर्स में वेक्टर एडिशन होता है, तो मैं इसके बाद बोलूँगा भाई इसके ऊपर जो भी नेट फोर्स लग रहा होगा उसकी वैल्यू हो जाती है F one plus F two plus F three. बहुत ही ऑब्वियस सी चीज़ है, बस इसमें हमें यही समझना है कि अगर मैं यहाँ पर एक मास लेके आ गया, है ना, मान लो पहले सिर्फ यही वाला मास था, और अगर मैं दूसरा मास मैंने यहाँ पे रख दिया तो इस वाले फोर्स में कोई कमी नहीं आएगी। बस ऐसा हो जाता है कि हमारे पास एडिशनल एक फोर्स और ऐड हो जाता है, तो अब दोनों के कारण नेट रिजल्टेंट फोर्स कुछ मान लो ऐसा आ जाता है। आप ऐसा मत बोलना कि भाई इसका फोर्स कम हो गया, इसका फोर्स उतना का उतना ही रहेगा, इसने कुछ अपना फोर्स अलग ऐड कर दिया, इसने अपना कुछ फोर्स अलग ऐड कर दिया, और नेट फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाती है। इंडिविजुअल फोर्सेस का एक दूसरे पर असर नहीं पड़ता है।
Two point masses m and alpha m are separated by a distance r. Another mass m naught is placed on the line joining them at a distance x from the mass m such that it experiences no gravitational force. Find the value of x as function of r and alpha. तो देखो यहाँ से x डिस्टेंस पे, बेसिकली यहाँ पर x डिस्टेंस पे हमने कुछ मास रख दिया है m naught। अब यहाँ पर ये m naught रखा है, इसको दोनों मास खींचेगा, ये भी खींचेगा, ये भी अपनी तरफ खींचेगा। तो इसके ऊपर लेट से एक फोर्स लगता है इस तरफ F1, दूसरा फोर्स लगता है इसके ऊपर F2, इस तरीके से। अगर हमें बोलना है कि उसके ऊपर नेट फोर्स कुछ नहीं है, है ना, it experiences no gravitational force, इसका ये मतलब थोड़ी फोर्सेज नहीं लगे, इसका मतलब है जो दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में लगे थे इक्वल थे, कैंसिल आउट हो गया। हमारे पास यहाँ पर हमें क्या करना है भाई, F1 की वैल्यू अगर F2 करनी है तो वो एक स्पेसिफिक जगह ही होगी यहाँ पर। अगर आप उससे इधर कहीं रख दोगे तो ये वाला ज़्यादा खींच लेगा, उससे ज़्यादा इधर रख दोगे तो फिर ये फोर्स इस तरफ खींच लेगा। तो वो वैल्यू पता करने की कोशिश करो x की क्या है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है x is equal to r upon one plus under root of alpha. और ये फॉर्मूले रटने की आपको ज़रूरत नहीं है, जब भी क्वेश्चन आएगा तो इसको सॉल्व कर लेना। वैसे ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस कम होते हैं, पर हमें पता होना चाहिए, इसलिए हम सॉल्व करके देखेंगे। तो देखो हमें कर देना है F1 is equal to F2 के बराबर। F1 की वैल्यू कितनी हो जाती है, F1 की वैल्यू हो जाएगी g times m m naught upon उन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है x, तो उसका स्क्वायर कर दिया, will be equal to F2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, ये हो जाएगा हमारे पास इन दोनों के बीच में जो फोर्स लगने वाला है उसकी वैल्यू हो जाएगी g into m naught, दूसरा मास है alpha times m divided by, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस हो जाता है मेरे पास, देखो टोटल था आर, ये था एक्स, तो ये हो जाता है आर माइनस एक्स। जैसे ही आर माइनस एक्स होगा तो यहाँ लिख दूंगा मैं आर माइनस एक्स, इसका स्क्वायर कर दूंगा। देखो बहुत सारी चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी, G M M naught, G M naught और एम, ये सब कैंसिल आउट हो जाता है। हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाती है, आर माइनस एक्स इसका whole square will be alpha times x square. ठीक, अब देखो इसको सॉल्व करने का सिंपल तरीका है, यहाँ पे इसको एक्सपैंड मत करो, ये यहाँ पर जो है ना इसको पूरे का अंडर रूट ले दो, इसको पूरे का अंडर रूट ले देते तो मेरे पास क्या आता है r minus x is equal to under root of alpha times x, और जहाँ से ये मेरे पास आ गया तो यहाँ पर मेरे पास वैल्यू आ जाती है r is equal to x one plus under root of alpha, यहाँ पर हम इस तरीके से लिख सकते हैं, या फिर मैं बोल दूंगा कि भाई हमारे पास जो x की वैल्यू आ जाती है x is equal to r divided by one plus under root of alpha. Actually बहुत ही सिंपल था, अगर आप यहाँ पे इसको ओपन कर देते तो शायद थोड़ा सॉल्व करने में मुश्किल आ जाती। ठीक, तो इस तरीके से आप क्वेश्चन देखो, यहाँ पर कोई ना कोई x एग्जिस्ट करेगा हमेशा जब वो वैल्यू आएगी इस तरीके से, जहाँ पे उसके पास नेट फोर्स की वैल्यू जीरो आती है।
अच्छा, अल्फ़ा की वैल्यू, अल्फ़ा मतलब अगर दोनों मासेस सेम होते तो अल्फ़ा की वैल्यू मैं वन रख देता। अल्फ़ा की वैल्यू वन रखते यहाँ पर वन प्लस वन कितना हो जाता है टू, तो ये वैल्यू आ जाती है आर बाई टू। इसका मतलब एग्जैक्टली बीचों बीच वो पॉइंट आ जाता, जो सिमेट्री से हम फील भी कर सकते हैं। Three identical point masses small m are placed at the vertices of an equilateral triangle of side A. तो हमारे पास यहाँ पर देखो अच्छा डायग्राम बनाओ इस तरीके से, सारी की सारी साइड ए रख दो। Alright, the net gravitational force on any of them will be. तो पहली बात तो क्या इनके ऊपर नेट ग्रेविटेशनल फोर्स ज़ीरो होगा? नहीं। अब देखो इसके ऊपर क्या होगा, मान लो कोई सा भी पार्टिकल हमें सेलेक्ट करना है, मान लो मैं इसकी बात करूँ तो इसके ऊपर एक फोर्स ये वाला मास लगा रहा होगा, दूसरा फोर्स ये वाला मास लगा रहा होगा। इन दोनों के कारण नेट रिजल्टेंट फोर्स और उसका मैग्नीट्यूड हमसे पूछा है। तो बहुत ही अच्छा सवाल है, एक बार वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। एक काम करते हैं, पहले एफ का मैग्नीट्यूड पता करते हैं। हमारे पास देखो सिर्फ अगर एफ की बात करूँ तो एफ की वैल्यू आ जाती है G M M divided by A का स्क्वायर, है ना। दोनों मास एम है, इनके बीच का डिस्टेंस ए है, ये लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से आ गया। सिर्फ हमें एफ थोड़ी बताना, हमें तो बताना है टोटल फोर्स कितना होगा। तो देखो अब यहाँ पर इन दोनों के बीच का एंगल भी मैं जानता हूँ, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इन दोनों के बीच में जो एंगल होगा वो होगा कितना, सिक्सटी डिग्री। और इन दोनों के कारण जो हमारे पास रिजल्टेंट आने वाला है वो कुछ इस तरीके से आएगा। देखो यहाँ से ऐसे, this will be the resultant R हमारे पास। तो इसको कैसे पता करूँगा? देखो अगर ये टोटल एंगल था मेरे पास सिक्सटी डिग्री, तो ये वाला एंगल कितना बचता है मेरे पास थर्टी डिग्री, उसका जस्ट हाफ हो जाएगा। ऑलराइट, तो ये जो एफ है इसका भी कॉस थर्टी ऐड हो रहा है, ये वाला जो एफ है इसका भी कॉस थर्टी ऐड हो रहा है, तो दोनों के कॉस थर्टी ऐड होकर के मेरे पास आर बन रहे हैं। तो जो आर की वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है मेरे पास two times F cos thirty degree. ठीक, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे तो टू, फोर्स की वैल्यू है G M square divided by A square, cos thirty की वैल्यू कितनी होती है वो होती है रूट थ्री अपॉन टू। तो यहाँ से हमारे पास हमारी वैल्यू आ जाती है, जो आंसर होने वाला है G M square root three divided by A square. D is the correct answer. इस वीडियो को पूरा देखने के लिए अब आ जाओ क्रैशअप लर्निंग ऐप पे, लिंक is in the description. वहाँ पर स्ट्रक्चर्ड तरीके से सारे वीडियोस आपको मिलते हैं, सारी कलरफुल पीडीएफ्स मिल जाती हैं और साथ में एडिशनल एक्सरसाइज जिसमें बहुत सारे PYQs भी हैं वो भी आपको मिल जाती हैं। तो link is in the description, जल्दी आओ, हम मिलेंगे फुल कोर्स में।